सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल साधना गोल्ड को और पाएं वीडियो सब से पहले और हाँ बेल आइकन दबाना ना भूलें इस पित्रबक्ष में आपको क्या करना चाहिए वो ध्यान से सुनियेगा हम सास्त्रों को जब पढ़ते हैं तो उसमें हमें मिलता है कि हर पुत्र को चाहिए कि वो अपने पूर्वजों का श्राध्य करे तो कहने का अर्थ यह है कि यहां जैसे आप बड़े बेटे हैं अपने घर में तो बड़े बेटे को श्राध्य करना चाहिए श्राद्ध का अर्थ क्या होता है स्रद्धा से दिया गया दान स्रद्धा से किया गया कर्म स्रद्धा से किया गया कर्म को किसके निलिये अपने पूरवजों के लिए स्रद्धा से किया गया दान स्रद्धा से किया गया उनके लिए कर्म स्राध्ध कहले आता है स्रध्धा से किया गया स्राध्ध होता है स्राध्ध किसे करना चाहिए स्राध्ध बड़े बेटे को करना चाहिए यदि बड़ा बेटा करे तो अच्छा है नहीं करे तो मजले को करना चाहिए अब मजला भी नालायक है नहीं करें तब छोटे को करना चाहिए करना तो बड़े को चाहिए अच्छा जब तक पिता है तो पिता स्राज्ट करेगा पुत्र नहीं करेगा ये स्राज्ट की बिधी कौन करेगा पिता पिता नहीं है तो फिर पुत्र पे आ जाएगा बड़ा बेटा बड़ा बेटा करे अच्छा है नहीं तो मजला करे मजला नहीं करे तो छोटा करे करे कोई तो करे क्या क्या कर सकते हैं आप अपने पूरवजों के लिए अब हम आपको बताते हैं क्या क्या करना चाहिए क्या क्या कर सकते हैं हमें यदि आप गयाजी जाना चाहें तो आप गयाजी जा सकते हैं गयाजी में वहाँ पंडे लोग विधी बता आपका शराध्ध कराएंगे फालुगो नदी होती है वहाँ पर शराध्ध वही होता है गय नाम का एक भक्त था भगवान का था तो राक्षस पर भगवान की शरण में चला गया तो भगवान ने कहा तुम मुझसे कुछ मांग लो भगवान ने कहा मुझे पवित्र कर दीजिए भगवान ने कहा तो मेरी शरण में आए होसने लेट कर प्रणाम किया भगवान जी को गय नाम का व्यक्ति था तो लेट कर प्रणाम किया भगवान बोले तुम तो पवित्र होगे आज से तुमारे उपर जो जो श्राज करेगा अपने पूरवजों के लिए वह भी पवित्र हो जाएंगे तुम ऐसी पड़े रहना तो उसी के शरीर में आज भी ये स्राज़ पिंड़दान इत्यादी तरपन होता है वो गया तीर्थ वही है गया वही है तो गया जी हमें जाना चाहिए यदि आपके पिता जी का आप स्राज़ करना चाहते हैं पिंड़दान अच्छा पिंड़दान कम से होता है होती है उसमें भी पिंड़दान होता है वो पिंड़दान उसको प्राफ्त होता है जिसके लिए हम कराते हैं तेरी भी जो भी चला गया है कुल मिला कर ये कहना है कि हम बच्चों को चाहिए कि हम अपने पूरवजों के उस रिन को उतारें जो रिन हमारे माथे पर है अब कोई पिंड़दान ना कर पाए कोई गया जी जाने का पैसा ना हो पिंड़दान करने का खर्चा ना हो माना की कोई बहुत गरीव है माना की कोई बहुत गरीव है तो वो कैसे पिंड़दान करे ना गया जी जा पाए ना भागवजी की पोथी करा पाए ना कुछ काम कर पाए वो उसके पितर कैसे तरफ तो होगे माना कि कोई व्यक्ति बड़ा गरीब है तो उसका भी एक उपाए है कहते हैं कि आप दौनों हाथ उठाकर यदि गरीब है तो अच्य धिक कोई बेटा अपने पूर्वजों का पिंड़ दान शुराद धना कर पाए धन का आभाव है तो दौनों हाथ उठाकर अपने पूर्वजों को याद करे हे मेरे पूर्वज हे मेरे भगवान मेरे पूर्वजों को सदगती दीजिए मैं इतना गरीब हूँ कि मैं उनके लिए कुछ ना कर पाया आप अपने पूर्वजों से प्राथना करेए कि भगवान से प्राथना करेए मेरे पूर्वजों को सदगती दें और प्राथना करते करते यदि कोई दो आसू बहा देता है तो वो आसू ही पिंडवन करम करो करो करना चाहिए क्या क्या कर सकते हैं आप लोग आप लोग अपने पूरवज्जों के लिए भागवज्जी की पोथी करा सकते हैं गया जी स्राज्ज तो कराना ही है पर भागवज्जी से भी हमारे पूरवज्जों की सदगती गयास राज्ज से सदगती होती है और भागवजी से सदगती होती है आप अपने घर में ब्रामणों को बुलाकर भोजन कराई आई अच्छा ब्रामणों को ने मंत्रन कब करना चाहिए इसका सास्त्रोक नियम है जैसे आपकी पंचमी तिथी आई आपके पिता की दादा की माना की पंचमी तिथी तो पंचमी जो तिथी है उस तिथी में आपको माना की दस बारा पंदरा ब्रामण बुलाना शराज्थ के लिए भोजन कराने के लिए तो आप ब्रामणों को कब बुलाएं एक दिन पहले यदि बोलाएं तो सुमेख शर्त है यजमान को और ब्रामण को दौनों को जैसे आपने आज हमेंने मंत्रन दे दिया कि महराजी आप स्राध्ध में आना है तो आपने किसी ब्रामण को कहा कि पंडिजी कल आपको स्राध्ध में हमारे घर आना है पंड़ जी ने बोला आउंगा तो फिर उस दिन आपने बोल दिया तो आपके जो पितर है वो ब्रामन के भीतर जाकर प्रवेश कर जाएंगे कि आज कल ये पंड़ जी हमारा स्राथ दिखाएंगे तो हम इनके भीतर रहें तो जैसे मा खाती है तो मा का खाया बच्चे के पेट में चला जाता है जैसे ब्रामन देवताओं का खाया हुआ पित्रों के पेट में चला जाता है जैसे मा का खाया बच्चे के पेट में चला जाता है जैसे मा का खाया बच्चे के पेट में तो एक दिन पहले यदि आप करते हैं तो उसमें एक ब्रह्मचर का पालन करना पड़ेगा यदि उन्हें अपना ब्रह्मचर खंडित कर दिया यजमान ने या ब्रामण ने तो वो पूर्वज फिर स्वीकार नहीं करेंगे तो फिर इसका उपाय क्या है बोले आप जिस दिन शुराध्य है उसी दिन आप निमंत्रन दीजिए आज श्राध्य है आपका तो आज सवेरे छे वजे निमंत्रन देने जाईए लेकिन आप ब्रह्मचर का कोई पालन करे तो अच्छा है अब ना करे तो सास्त्र जो कहते हैं वो मैंने आप से कहा हूँ इसलिए आप उसी दिन्यमंत्रण कर सकते हैं कि आप आज कल देखिए इसलिए पहले हर गाओं में दो-चार ब्रामण होते थी ताकि ब्रामण ही प्रशाद पाए प्रशाद तो अप सब को पवाते हैं समाज को गाओं को जितना आपकी शुरतधा है पर ब्रामणों को प्रशाद पवाएं मनिया चकाशक खवाएं मस्त उनको भोजन प्रशादी कर तब जाके पित्रों को त्रप्ती मिलती है तो यह श्राज्द पक्ष है पित्रों को आप जो भी दे सकें उनके निमित जो भी आप करें वो श्राज्द पक्ष में हर व्यक्ति को हर ग्रहस्थ को करना चाहिए जो आपकी स्रद्धा है जो आपके गुरूजन बताएं जो आपके आचारे चरण बताएं वो आपकी जीएगा इसलिए पंडी जी को बुला लीजीएगा वो बिधी विधान से करा देंगे बिधियां पता नहीं होती आप लोगों को इसलिए ब्रामण को बुला कर आप पूर्ण रूप से बिधी कराएं